दोस्तों हमारे देश के अच्छे नागरिक हो या ना हो नियम और कानून को ठीक से फॉलो करते हो या ना करते हो लेकिन उसके बावजूद भी जैसे ही हिंदुस्तान और पाकिस्तान की बात आते है न हमारे अंदर का देश बक्ती का जजबा तेजी से बाहर रहता है आपको पता है आजादी से पहले ब्रिटीशर्स ने आते ही हमारे देश में फूट डालो शाशन करो की निती को अपनाना शुरू कर दिया था और दोनों के बीच में डिवाइड इंड रूल की पॉलिसी को इंप्लीमेंट करने के लिए वो निरंतर प्रयास करते रहते थे लेकिन जरीए उन्होंने ये निर्णे लिया कि हिंदुस्तान को दो हिस्सों में बाड़ दिया जाए हिंदुस्तान और पाकिस्तान और इस बटवारे की कैलकूलेशन करने के लिए जो वकील पहली बार भारत देश में आया था उसने केवल जाती प्रथा के अधार पर मतलब हिंद राजे तो बीच में से ही 200 में बट गए जैसे आपको पता है कि पंजाब पाकिस्तान में भी है और पंजाब हिंदुस्तान में भी है ठीक ऐसे ही कश्मीर पाकिस्तान में भी है और कश्मीर हिंदुस्तान में भी है जब दोनों जोगे के लोग एक जैसे थे घर परिवार ए और पाकिस्तान के बहुत सारे लोगों के रिष्टदार हिंदुस्तान में रहते हैं जरा सोचिए यदि ये दोनों देश विभाजित ना हुए होते तो क्या होता सबसे पहला फाइदा जो होता वो ये होता कि हमारे देश की मिलिटरी पूरे विश्व की सबसे ज्यादा पाउ में दोनों देशों के बीच कई बार युद्ध हुए जिसमें हाजारों लाखों सेनिक शहीद हो गए अगर हम एक होते तो शायद ऐसा नहीं होता और हमें आर्थिक नुकसान भी नहीं होता और अगर आज हम दोनों साथ होते तो हम डेवलेपिंग नहीं डेवलेप्ट कंट अगर हम दोनों एक होते तो ज़्यादा पाउरफुल होते, क्यों? क्योंकि पाकिस्तान का जो बॉर्डर है वो इंडिया, अफगानिस्तान, इरान और चाइना से लगता है, वहीं इंडिया का बॉर्डर पाकिस्तान, मयामार, चाइना, नेपाल, भूटान और बंगलादेश स लगता है, अगर हम एक देश होते न, तो हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनस में भी और ज़्यादा सफल होते, और हमारी एकॉनमी फाइनेशली और ज़्यादा साउंड होती, और इतना ही नहीं, इंडिया और पाकिस्तान की जीडिपी, यदि मिली हुई एक जीडिपी ह तो ये विश्व की थर्ड लार्जेस्ट सबसे बड़ी जीडिपी होती, इसका फाइदा ना तो हिंदुस्तान को हुआ, ना पाकिस्तान को हुआ, इसका फाइदा तो उन देशों को हुआ, जो हत्यारों की सप्लाई हिंदुस्तान और पाकिस्तान को करते हैं, अमेरिका जै ऐसे ही हम हिंदुस्तान और पाकिस्तान को छोड़ कर दूसरे तेश मे जाते हैं लेकिन अपने देश में आकर वह attitude ना जाने हमारे अंदर कहां से आयता है कि हम एक दूसरे के साती नहीं विरो दी है और इस वीडियो को देखकर भी अभी बहुत सारे controversial messages आने लग जाएंगे हिंदुस्तान के समर तक ये बोलेंगे कि आपने ऐसा क्यों बोल दिया पाकिस्तान के समर तक कुछ और बोलेंगे हर व्यक्ति अपने thought process के हिसाब से अपने विचारों को थोपने का प्रयास करेगा लेकिन मेरा इस वीडियो बनाने का उद्देश्ची ये है कि हम एक थे एक हैं और भविश्य में भी इसी तरह से भाईचारा और प्रेम बना रहेगा अब मैं आपसे पूस्ता हूँ अपने दिल पर हाथ रखके मानवता के अधार पर बताएं क्या हम दोन एक दूसरे के विरोधी है क्या हमारे मतभेद केवल राजनेतिक या आसामाजिक तत्वों के कारण नहीं है या क्या हम सच में अपने आपों एक दूसरे से अलग मानते हैं क्या हम ये मानते हैं कि हम एक दूसरे के भाई हैं थे और हमेशा रहेंगे ये बात मुझे comment box में लिखका जरूर बताएं और ये दिया आप चाते हैं कि ये भाई चारा निरंतर ऐसे चलता रहे तो इस वीडियो को हिंदुस्तान हुआ पाकिस्तान जादा से अदा शेयर जरूर करें और comment box में अपना जबाब जरूर लिखें स्वस्त रहें मस्त रहें मैं डॉक्टर अमित्माईश्वरी आपके सुनरे बविश्य की कामना करता हूँ जै हिंद जै भारत